तो Government company, सिंपली सी बात, जिसमें 51% पेड अप कैपिटल या तो सेंट्रल Government की होती है या स्टेट Government की, या दोनों की मिलाकर, या ये कह सकते हैं कि कुछ स्टेट की गवर्नमेंट्स, मतलब अलग-अलग स्टेट की गवर्नमेंट्स मिलाकर भी पेड अप कैपिटल में हिस्सा डाल सकती हैं, या central government plus state governments काफी सारी मिलाकर भी 51% शेयर की मैं बात कर रहा हूं आपके सामने। मतलब जो पेड अप कैपिटल 51% की मैं बात कर रहा हूं, इसमें हिस्सा Government का डिस्कस कर रहे हैं हम। मतलब या तो 51% अकेला सेंट्रल Government का, या अकेला स्टेट Government का, या दोनों का मिलाकर, या बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स का मिलाकर, मतलब किसी भी फॉर्म में 51% paid up capital definitely government की होनी बहुत जरूरी है, तभी हम उसको कह सकते हैं कि that is government company, तभी हम उसको कह सकते हैं कि वो एक सरकारी company है। तो सिंपली सी बात है कि इसमें Government का मेजर शेयर होल्डर होना लाजमी सी बात है, क्योंकि आप ये देखिए कि मैक्सिमम पैसा किसका लगा हुआ है, Government का लगा हुआ है। तो सबसे बड़ा शेयर होल्डर कौन हुआ, Government हुई। तो गवर्नमेंट्स के पास हम कह सकते हैं कि सबसे मेन डिसीजन पावर होती है, सारे राइट्स का यूज करना, सारे राइट्स को कैसे यूज करती है, उसको यूज करने के लिए मीडियम क्या होता है, कंसर्न्ड मिनिस्ट्री, कैबिनेट या हेड ऑफ स्टेट। इनके थ्रू Government क्या करती है, अपने शेयर होल्डर्स के राइट का प्रयोग करती है। क्योंकि मैंने आपको बताया Government सबसे बड़ी शेयर होल्डर होती है, तो Government अगर अपने अधिकारों का प्रयोग करना चाहती है तो इन मीडियम्स के थ्रू अपने अधिकारों का प्रयोग वो कर सकती है। फिर हमारी बात आती है कि अगर लोकल Government या corporation 51% या उससे ज्यादा कैपिटल के अंदर शेयर खरीद लेती है या शेयर हासिल कर लेती है, तो हम उसको Government company नहीं कह सकते। क्योंकि मैंने आपको टॉपिक के स्टार्टिंग में ये बात बताई कि पेड अप कैपिटल का 51% सेंट्रल Government या स्टेट Government के पास होना बहुत जरूरी है। इसीलिए अगर Government company के अंदर लोकल Government या corporation ने 51% या उससे ज्यादा हिस्सा हासिल कर लिया है, तो वो अब Government company नहीं मानी जाएगी। जैसा कि Private सेक्टर के अंदर हमने डिस्कस किया था कि हमें जो भी कंपनीज बनानी होती हैं उसका रजिस्ट्रेशन कंपनीज एक्ट 1956 जो कि अब 2013 बन चुका है, इसी तरह से Public कंपनीज का रजिस्ट्रेशन भी हमें कराना होता है। उसके लिए भी कंपनीज एक्ट 1956 जो कि अब 2013 बन चुका है, इसी के अकॉर्डिंग, इसी के अंडर हमने रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, फॉर्मेलिटीज पूरी करनी होती है।
तो यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया है कि Government company का क्या Meaning है। सिंपली सी बात, पेड अप कैपिटल का 51% Government का होना चाहिए। अगर लोकल Government या कोई corporation 51% या उससे ज्यादा हिस्सा कैपिटल में ले लेती है, उसमें डाल देती है कैपिटल में हिस्सा, तो हम उसको Government company नहीं मानेंगे। रजिस्ट्रेशन सिंपली सी बात कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग ही होगा। तो दो टाइप की Government company होती है, एक तो होती है होली ओन्ड Government company, मतलब पूर्ण स्वामित्व वाली सरकारी company, मतलब जिसके अंदर 100% जो अमाउंट है किसने लगाया हुआ है, 100% कैपिटल किसने लगाई हुई है, Government ने लगाई हुई है। होली ओन्ड, पूरा का पूरा पैसा Government ने लगाया हुआ है, पूर्ण स्वामित्व वाली सरकारी। फिर है मिक्स्ड। मिक्स्ड के अंदर क्या होगा, Government और Public ने मिलकर पैसा लगाया है, उसको हम कह सकते हैं कि मिक्स्ड Government company है, पर Government का हिस्सा मेजर होगा, मतलब मैक्सिमम हिस्सा, ज्यादा से ज्यादा हिस्सा किसका होगा, Government का होगा। मतलब आप ये कह सकते हैं कि 51% हिस्सा Government का होना बहुत जरूरी है, तब ही हम उसको Government company कह सकते हैं। तो सिंपल सी बात, Government company हमारे दो टाइप की है। पहली टाइप जिसमें पूरा पैसा Government का है, दूसरा जिसमें Government और Public ने मिलकर पैसा लगाया हुआ है, पर मेजर जो कैपिटल है वो Government ने लगाई हुई है।